दोस्तों, मैं यही कहना चाहूँगा कि कोरोना काल है ये। कोरोना काल है, काल नहीं है, एक संकट का समय है, एक कोरोना का पीरियड है जिसको हम पेंडेमिक बोलते हैं। पेंडेमिक का मतलब है कि एक ऐसी बीमारी जो एक महामारी के तौर पर पूरी दुनिया में कहीं हर देश तक पहुंच जाती है। तो एक पेंडेमिक का दौर है। हमने कभी नहीं सोचा था कि विज्ञान के इस युग में जहां इतनी तरक्की है, मेडिकल साइंस ने इतनी इतनी तरक्की कर ली है कि आज कैंसर और तमाम बड़ी जो रोग हैं वो क्योरेबल हैं, लेकिन फिर भी ये प्रकृति का भी कहर है। मैं बेहिचक कहूँगा, प्रकृति को हमने शायद जितना नुकसान पहुँचाया है, तो कुछ लोग ये भी कह रहे हैं अब कि प्रकृति ने एक रेमेडी का ये तरीक़ा निकाला। हालांकि प्रकृति यानी ईश्वर ही है, ईश्वर कभी इतने बर्बर और नृशंस नहीं होते हैं, ना हो सकते हैं, लेकिन फिर भी मनुष्य की बर्बरता और नृशंसता की कोई सीमा नहीं, तो उसका दंड भी है। और शायद ये नेचर ने एक हमको पेनल्टी दी है। एक तरफ जहां कोरोना पूरी दुनिया में परेशानी का सबब बना है, तकलीफ का सबब बना है, वहीं पर हम देख रहे हैं कि नदियां अद्भुत तरीके से शुद्ध हो गई हैं। कहा यह जा रहा है कि भोपाल की आबो हवा इस वक्त अल्मोड़ा और किसी हिल स्टेशन की याद दिला रही है, इतनी प्योरीफाइड है। दिल्ली में आप तीन किलोमीटर दूर जहां गर्मी सर्दी बरसात में आप देख नहीं सकते थे किसी हाई राइज बिल्डिंग पर, आप बहुत साफ देख सकते हैं। लेकिन डर सब तरफ है, क्योंकि जो शत्रु है, कोरोना का जो वायरस है, वो दिखता नहीं है, वो अदृश्य है। हर व्यक्ति को ये लगता है कि उसके हाथ में तो नहीं है, उसके कपड़े में तो नहीं है, वो जिससे मिलकर आया है उसके साथ कोरोना तो नहीं ले आया। लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगा कि सावधानी रखिए, सुरक्षित रहिए, घर में बैठिए, और वो तमाम नियम जिसका भारतीय सनातन परंपरा में तो बहुत पहले से स्थान है कि रसोई में बिना पैर धुले मत जाइए। सुबह भी प्रयास यही होना चाहिए कि ख़ासतौर से रसोई में लंबा समय बिताने वाले व्यक्ति के लिए, वो चाहे महिला हो पुरुष हो, उसके लिए अनिवार्य होता था कि वो स्नान आदि करने के बाद ही रसोई में जाए। जूते, हमारे यहाँ जूते चप्पलें बाहर रखने की परंपरा है। स्वच्छता के वो तमाम पैरामीटर्स हैं। आज भी यही बचपन में हम और आप यही करते थे कि खेल कर आते थे तो पहले हाथ मुंह धुलते थे। तो इन तमाम चीज़ों का हमें पालन करना है और भय से अपने को मुक्त रखने का एक ही तरीका है कि आप अपने को शांत करिए भीतर से, आप अपने भीतर के उपद्रव को शांत करिए। और शांत करने का तरीका मेडिटेशन है, योग है। अपने मन को शांत रखेंगे तो हर चीज़ को हम उसके वास्तविक स्वरूप में देख पाएंगे।
कोरोना है तो कोरोना के खिलाफ लड़ाई भी है, और यकीन जानिए कि ये लड़ाई हम मनुष्य और मनुष्यता ही जीतेगी। इसलिए बिल्कुल चिंता मत करिए, परेशानियां आएंगी, लेकिन कोरोना में मृत्यु दर सिर्फ दो या तीन परसेंट है, जो बताता है कि ये कॉमन फ्लू से कुछ अधिक गहरा एक वायरस है जो परेशान जरूर करता है, लेकिन कुछ लापरवाहियां भी हो जाती हैं और यही वजह है कि ये न्यूमोनिया में बदलता है और फिर हमारे फेफड़े पर सीधे हमला करता है। ढेर सारा पानी पीजिए, कुनकुना गर्म पानी पीजिए, डॉक्टर के साथ हमेशा एडवाइस में रहिए, सर्दी जुकाम और बुखार को बहुत अधिक बढ़ने मत दीजिए, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करिए। फिर कोरोना कहाँ है साहब? मस्त रहिए, मुस्कुराइए, अपने भीतर जाइए, रेट्रोस्पेक्शन में जाइए। मेरे कई मित्र हैं जो इन दिनों धर्म ग्रंथों को पढ़ रहे हैं और वो कह रहे हैं हमने कभी नहीं सोचा था कि इतना समय हमें मिलेगा कि हम अपने अपनी धार्मिक मान्यताओं के अनुसार धर्म ग्रंथों को पढ़ पाएंगे। लौटिए उन चीज़ों की तरफ जहां आप नहीं गए हैं, अपने परिवार को खूब समय दीजिए। कोरोना हारेगा और आप और हम जीतेंगे। धन्यवाद।
संगीत की स्वर लहरियों से,
सांस्कृतिक ताने बाने तक,
चंबल के बीहड़ों से,
नक्सलवादियों के गढ़ तक,
झोपड़ी से महलों तक,
ठेलों से मेलों तक,
पगडंडियों से सड़कों तक,
गांव से शहरों तक,
व्यापार से उद्योगों तक,
राजनीति से कूटनीति तक, आपके हक में।
दखल न्यूज़।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।